हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने iq7 android mild phone में आप जो है add text on lock screen इस setting को आप जो ना use कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह add text on lock screen setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी detail में जानकारी देने वालों तो वीडिय तक ध्यान से जरूर देखिए तो चलिए यहां पर वीडियो को start करते हैं सबसे पहला तो आपको अपने phone में setting page open करना है ठीक है setting page को open करिए setting page में आपको यह option मिलेगा lock screen and wallpaper इसे आपको select करना है अब इसके बाद आपको अगले page में नीची की side यह option मिलेगा lock screen setting का इसे आपक यहां पर लिख सकते हैं अपना नाम या कुछ भी आप यहां पर लिख सकते हैं ठीक है तो यहां पर देखे मैं अपना name यहां पर type कर देता हूं तो यहां पर इसके बाद आपको इसे okay कर देना है ठीक है अभी setting काम कैसे करेगी यह मैं आपको बता देता हूं ठीक है तो प्रिके से काम करती है ठीक है अब मैं आपको ने ये भी बता देता हूं कि कैसे आप इस एड़ टेक्स्ट ऑन लॉक स्क्रीन सेटिंग को अपने मुवाइल फोन में शौटकट करीके से कैसे ढूंड सकते हैं इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको अपने मुवाइल फोन म आपको यहाँ पर टाइप कर देना है इस तरीके से तो आपको नीचे की साइड में ये ओप्शन शो हो जाएगा लॉक स्क्रीन सेटिंग का इससे आपको सेलेक्ट करना है इससे क्या होता है आपका मुवाइल फोन आपको डिरेक्ली सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस से सेटिंग को सेलेक्ट करेंगे ना इस option को तो आपको अगले पेज में नीची की side यह option आपको मिल जाएगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंडने का